48 घंटे की समाधी लेखर बैटने वाले पुजारी की समाधी तूट गई पुलिस परसाशन ने 4 घंटे में गड़ा खोद कर पुजारी को बाहर निकाल लिया पुजारी ने समाधी लेने की वज़े बताते हुए कहा कि मंदिर की जमीन का कोई विवाद है जिसकी वज़े से चौथी बार उन्होंने समाधी ली चातरपुर के गौरेय गाउ में एक बुज़ूर की पुजारी के समाधी लिये जाने की खबर से हरकम बच गया इस पुजारी ने गाउ के लोगों के सामने खुद को 8 पिट गहरे गड़े में बंद कर लिया और 48 घंटे तक समाधी में बैठे रहने का प्रण दिया लोगोंने पुजारी की समाधी की पूजा अर्चना करते हुए इसे लोही की प्लेटों से ढखवा दिया और उसके उपर लगभग 2 फिट उची मिट्टी की परत चड़ा दी साथ ही उनके उपर दिये भी जलाए लोगों का कहना है कि पुजारी पहले भी कई बास समाधी ले चुके हैं इन पर हनमान जी की क्रपा है मामले की सूचना पुलिस को मिले तो पुलिस प्रसाशन ने कारवाही करते हुए गंटे में गड़ा खोद कर पुजारी को बहार निकाल लिया पहले तो यह पुजारी निकलने में आना कानी कर रहे थे लेकिन बाद में पुलिस के समझाने पर यह बहार आ गए समाधी से निकालने के बाद पुजारी ने बताया मंदिर की जमीन का कोई विवाद है जिसकी बज़े से चौथी बार उसने समाधी लिए महीं प्रसाशन का कहना है कि पुजारी से बात की जाएगी आखिर उनकी समस्या क्या है उसे हल किया जाएगा बज़े तिस के बार मंदर की जमीन की उपर लग रहा है हर बेओ लग रहे हमाई पुरखा रहे प्यताजी जे रहे कम से कम तो हमाई जनम ने होगा ता तब से महाँ पिताजी रहा रही मैं और इस उनभ बहा पिताजी को सुरगबाग हो गया तो तब से पूजा पाठ हम भी आपके द्वारा सूचना दी गई है इसमें अभी तो कैसी कोई सूचना नहीं मिली थी ना कोई ऐसी बात आई थी कि समय समाधी ली जा रही है इसमें पुलीस और प्रशासन दोनों की टीम जा रही है और उसमें उन्हें निकला जा रहा है और उसको निकाल के फिर उनका अम माहा पर सूचना प्राप्त होते ही ग्राम बासी और पुलिस प्रशासन के उपस्तिती में बाबाजी को सावको सल बाहर निकाला गया है यार अजय है हम लोकिटिट अट हम इस उमर में ऐसे रहेंगे क्या फिलकुल रहेंगे अगर पापा जैसी सही प्लानिंग की तो जैसे की मेरे पापा ने इन्वेस्ट किया एलाइसी के जीवन अक्षे में जो दे रहा है इमीडियेट और गारंटिड अन्यूटी अट रेग पाने में फ्लेक्सिबिलिटी भी एलाइसी हर पल आपके साथ वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए दरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हैं हर मसले का सटीक मिशलेश हम करते हैं सब्दे का अनुवेशा तखलनी उस आपके हक्त में आप रहे है तकल्यूल